दोस्तों, अब आप हमें अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना होगा, जिसमें आप अपकमिंग एग्जाम के सभी नोटिफिकेशंस और इम्पोर्टेंट वीडियोस बिल्कुल आसानी में प्राप्त कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका M S S S C notes में। और आज हम आपके लिए जीएस के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एक चैलेंज के रूप में लेकर आए हैं, जिसको आपको हमारे साथ करते चलना है और at the end comment box पे कमेंट करना है कि आपने 25 में से कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए और कितने आपसे बन गए। इससे क्या होगा, आपका सेल्फ इवैल्यूएशन होगा और को आपको पता चलेगा आपका एग्जाम का लेवल जो है और जो आपका पढ़ाई का लेवल है वो किस किस तरह पढ़ाई आपकी चल रही है। अगर आपके 18 प्लस क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपकी पढ़ाई बहुत ही अच्छी चल रही है और अपने पढ़ाई की दिशा में आप तेज़ी से चल रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारे सामने दो क्वेश्चन है, आप जल्दी जल्दी करते जाइए प्रश्न, आपको क्वेश्चन देखते जाइए, ऑप्शन भी देते जाइए। मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ। बौद्ध धर्म में पतिमोक्ष से क्या तात्पर्य है? बौद्ध धर्म में पतिमोक्ष जो शब्द है इससे क्या तात्पर्य है? ये यहाँ पे पतिमोक्ष दिया हुआ है, इस शब्द का क्या तात्पर्य है? चार आपके चार ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी बताइए क्या होगा इसका। देखते हैं संघ के नियम, इसका सही आंसर होगा संघ के नियम, सी नंबर इसका राइट आंसर होगा, सी नंबर। यहाँ पे दूसरा प्रश्न आपके सामने है, किसके दर्शन को अद्वैत कहा जाता है? बताइए अद्वैत किसके दर्शन को कहा जाता है? आपके सामने है चारों ऑप्शन, जल्दी बताइए जल्दी। इसका राइट ऑप्शन होगा शंकराचार्य, शंकराचार्य के दर्शन को अद्वैत कहा जाता है। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलते हैं। जल्दी जल्दी प्रश्न चलिए, क्योंकि समय बहुत कम रहता है, इसलिए आपको जल्दी जल्दी प्रश्न अटेम्प्ट करना ही पड़ेगा। ठीक है, अब अगला प्रश्न हमारा देखिए, आपके सामने चारों ऑप्शन इस प्रश्न में देखिए, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का तरीका सर्वप्रथम कहाँ अपनाया था? बताइए महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम सत्याग्रह का तरीका अपना कहाँ अपनाया था? सबसे पहले महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह का तरीका अपनाया था, जहां वहां पे, ठीक है। अब अब अगला प्रश्न है हमारा, देखिए इसे पढ़िए अच्छे से, जलियांवाला बाग हत्याकांड से पूर्व कौन सी महत्वपूर्ण घटना हुई? तो बताइए फ्रेंड्स, कौन सी महत्वपूर्ण घटना हुई थी जलियांवाला बाग हत्याकांड से पहले, जिसके वजह से फिर बाद में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, इसके वजह से बताइए कौन है वो? आपके सामने चारों ऑप्शन है, जल्दी बताइए इसका सही ऑप्शन क्या होगा? रॉलेट एक्ट, रॉलेट बिल विवाद। ठीक है, देखते चलिए क्योंकि हमारे पास समय कम है, आप जल्दी जल्दी वीडियोस देखते चलिए और इनको अगर आपसे लेट हो रहा है तो आप पॉज करके क्वेश्चंस को अच्छे से समझ कर उसको आप कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न पर चलते हैं। मकर संक्रांति, देखिए मकर संक्रांति का समय भी अभी कुछ ही दिन पहले ही निकला हुआ है। तो मकर संक्रांति को सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं, भूगोल का यह प्रश्न आपके सामने चारों ऑप्शन है, इसको जल्दी से पढ़िए और जल्दी इसका राइट आंसर दीजिए। क्या होगा इसका सही आंसर? मकर रेखा पर। कहाँ मकर संक्रांति में सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं, किस पर पड़ती हैं? मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं। बी नंबर इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न हमारा है, देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा एक ग्लोब पर वृहत वृत्त नहीं है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। चारों ऑप्शन आपके सामने है, विषुवतीय रेखा, मुख्य देशांतर रेखा, साठ अंश पूर्वी देशांतर या साठ अंश उत्तरी अक्षांश। इसका सही आंसर क्या होगा? कौन सा एक ग्लोब है जिसमें वृहद वृत्त वृहद वृत्त नहीं है? इसका सही आंसर है डी नंबर, साठ डिग्री उत्तरी अक्षांश। ठीक है, जल्दी जल्दी प्रश्नों को करना है क्योंकि हमारे पास समय बहुत कम होता है। अगला प्रश्न पर चलते हैं। मी टू कैंपेन अभी बहुत ही ज़्यादा विवादों में और बहुत ही ज़्यादा प्रचलन में रहा है ये मी टू कैंपेन। यह किस क्षेत्र से संबंधित है? देखिए आपके सभी ऑप्शन आपके सामने हैं। बहुत ही राइट है, बहुत ही आसान सा आंसर है, सब लोग आप समझ ही रहे होंगे। महिला यौन हिंसा से संबंधित था यह कैंपेन, ये जो चला था अभी बीच में। अगला प्रश्न पढ़ते हैं। सबसे पहले म्यूचुअल फंड किसने आरंभ किया था? म्यूचुअल फंड किसने आरंभ किया था सबसे पहले बताइए? L I C, G I C, U T I है तो एस बी I. सबसे पहले यू टी I ने इसे स्टार्ट किया था। म्यूचुअल फंड इस सर्विस को यू टी I ने सबसे पहले स्टार्ट किया था इंडिया में। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। स्वच्छ रेलवे स्टेशन सर्वेक्षण में सबसे साफ रेलवे स्टेशन का दर्जा किसे प्राप्त हुआ? अभी जो हाल ही में कुछ महीनों पहले जो स्वच्छ रेलवे स्टेशन का सर्वेक्षण हुआ था, तीसरा सर्वेक्षण, तीसरा साल हुआ है, मतलब तीसरी बार हुआ है। चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। इसका सही आंसर होगा जोधपुर। पहला स्थान था इसका जोधपुर, दूसरा स्थान था इसका जयपुर। ठीक है, और हम अपने प्र-, अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रोजेस्ट्रॉन और रिलैक्सिन का स्राव होता है, बताइए। ये हार्मोन्स हैं प्रोजेस्ट्रॉन और रिलैक्सिन, इनका स्राव कहाँ से होता है? चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, जल्दी बताइए। वृषण द्वारा, थायराइड द्वारा, पिट्यूटरी द्वारा, अंडाशय द्वारा। अंडाशय द्वारा इनका स्राव होता है। डी नंबर इसका सही आंसर होगा। अब अगला प्रश्न हमारा है, पेशीय शांति या तनाव किसके जमा होने से होता है? पेशीय शांति या तनाव, टेंशन में होते हैं, किसके जमा होने की वजह से हमको ये होता है? बायो का बायो का प्रश्न है ये, जीव विज्ञान का। इसका सही आंसर क्या होगा? लैक्टिक एसिड, लैक्टिक अम्ल। बी नंबर इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलते हैं। पंद्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस जनवरी 2019 में किस शहर में आयोजित हुआ? ये अभी कुछ दिन पहले ही गया हुआ है, बताइए किस शहर में हुआ है? वाराणसी में हुआ था। किसमें? वाराणसी में। पंद्रह प्रवा-, पंद्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस वाराणसी में हुआ था इसका आयोजन। ए नंबर इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न चलते हैं। अर्थशास्त्र किसने, अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? बताइए अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? आप सभी ने पढ़ा होगा इतिहास में, बहुत ही सरल सा आंसर है। क्या होगा, किसने इसकी रचना की थी? कौटिल्य, यानी कि विष्णुगुप्त ने की थी। कौटिल्य विष्णुगुप्त, बी नंबर इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस फसल के लिए भारत का कृषि क्षेत्र संसार में सबसे अधिक है? कौन सी ऐसी फसल है जिसका कृषि क्षेत्र पूरे संसार में सबसे अधिक भारत के पास है? वह क्षेत्र कृषि में कौन सा ऐसा फसल है? बताइए। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, गेहूं, कपास, चावल और दलहन। सही आंसर क्या होगा इसका? इसका सही आंसर होगा चावल। सबसे ज़्यादा कृषि की खेती के लिए जो क्षेत्र है पूरे विश्व में चावल का है इंडिया में।
अगला प्रश्न है हमारा, नाइट्रोजन चक्र में महत्वपूर्ण रखने वाले सूक्ष्म जीव कौन से हैं? नाइट्रोजन साइकिल, नाइट्रोजन चक्र आप सभी ने पढ़ा होगा, बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। एनवायरमेंट इकोलॉजी का प्रश्न है ये, जीवाणु, ए नंबर इसका सही आंसर होगा, जीवाणु, ए नंबर, ठीक है। अब अगले प्रश्न पर चलते हैं जल्दी से। जब एक कण नियत वेग से चलता हो तो निम्न में से कौन परिवर्तित होता है, बताइए। जब कोई भी कण यानी कि पार्टिकल है एक नियत यानी कि कांस्टेंट स्पीड से चलता हो, कांस्टेंट स्पीड से चलता हो, कांस्टेंट वेलोसिटी से चलता हो, तो इनमें से किस कौन सा परिवर्तित हो जाएगा, क्या चीज़ परिवर्तन होगा उसका? चाल परिवर्तन होगा, नियत वेग कांस्टेंट चाल यानी कि चाल में कोई परिवर्तन नहीं, त्वरण में परिवर्तन नहीं होगा, वेग चाल वेग वही चीज़ है, ठीक है, त्वरण में भी परिवर्तन नहीं होगा, स्थिति में परिवर्तन हो जाएगा। डी नंबर इसका सही आंसर होगा। किसमें परिवर्तन होगा? स्थिति में। रॉकेट किस सिद्धांत के संरक्षण पर कार्य करता है या रॉकेट के संरक्षण का सिद्धांत किससे संबंधित है? दोनों प्रश्न एक ही है। ऑप्शन आपके सामने है, द्रव्यमान, संवेग, ऊर्जा, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा इसका सही आंसर, जल्दी बताइए। आप बिल्कुल सही जा रहे हैं, इसका सही आंसर होगा संवेग, सी नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश में विधायक निधि को बढ़ाकर हाल ही में कितना कर दिया गया है, बताइए। अभी हाल ही में कुछ ही महीने पहले की बात है, विधायक निधि को बढ़ा दिया गया है उत्तर प्रदेश में, यानी कि एक विधानसभा में एक विधायक स्वयं कितना खर्च सक, खर्च कर सकता है अपने विधानसभा क्षेत्र में, तो कितना कर दिया गया है उसको बढ़ाकर, उसको दो बढ़ाकर दो करोड़ कर दिया गया है। इसका सही आंसर क्या होगा? बी नंबर। अगला प्रश्न पर चलते हैं, समलैंगिकता संबंधी सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ये भी बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा है, बताइए किससे संबंधित था? आप सभी जान ही रहे होंगे किससे संबंधित था। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ सतहत्तर, भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ सत्तर, उपरोक्त में से कोई नहीं। पहला वाला क्या है? ये धारा तीन सौ सतहत्तर से संबंधित था। अनुच्छेद और धारा में अंतर होता है, इसलिए अब ए और बी में कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। इसका सही आंसर होगा ए नंबर, क्योंकि धारा तीन सौ सतहत्तर से संबंधित था, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आया है किससे संबंधित है? यह आईपीसी यानी कि इंडियन पेनल कोड की धारा 377 से संबंधित था। किससे संबंधित था? आईपीसी की धारा 377 से। अब अगले प्रश्न पर चलते हैं हम। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसकी ग्रामीण जनसंख्या सबसे अधिक है? अगर पूरी जनसंख्या की भी बात की जाए तब भी सर्वाधिक जनसंख्या उत्तर प्रदेश की थी, और चाहे ग्रामीण जनसंख्या की बात की जाए तब भी उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जनसंख्या रही है। कितनी जनसंख्या रही है उत्तर प्रदेश की ग्रामीण जनसंख्या? 155 मिलियन थी, 155 मिलियन यानी कि 15 करोड़ 50 लाख थी। डी नंबर इसका सही आंसर होगा।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। हाइड्रोजन आयन जलीय विलयन में उपस्थित होते हैं। जब कोई भी हाइड्रोजन आयन जलीय विलयन में किस रूप में उपस्थित होते हैं बताइए। हाइड्रोजन के रूप में, ओ एच माइनस के रूप में, हाइड्रोजन प्लस यानी कि एच प्लस के रूप में, या तो हाइड्रोनियम आयन के रूप में। बताइए किसके रूप में उपस्थित थे, होते हैं हाइड्रोजन आयन? हाइड्रोनियम आयन के रूप में। हाइड्रोनियम आयन यानी कि H three O plus, hydronium ion. D number इसका सही आंसर होगा। कौन सा इसका आंसर होगा? D number, hydronium ion. अगला प्रश्न पर चलते हैं। किस सर, राज्य सरकार ने कैंसर पीड़ित मरीजों को निःशुल्क कीमोथेरेपी की घोषणा की है? अभी कुछ, कुछ समय पहले की बात ही है। अभी किस राज्य ने, बताइए जल्दी से जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। किस राज्य ने ऐसी घोषणा की थी? बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में ये भी था। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही जा रहे हैं आप, इसका सही आंसर होगा डी नंबर यानी कि महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने घोषणा की थी कैंसर में, कैंसर पीड़ितों को कीमोथेरेपी फ्री देने की। अगले प्रश्न पर चलते हैं। एशियाई खेल 2018, देखिए खेल से संबंधित प्रश्न आ गया है अब, तो जितने भी एथलीट्स हों यहाँ पे इसे ध्यान दें। एशियाई खेल 2018 में भारत द्वारा कितने स्वर्ण पदक जीते गए बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, 10, 24, 15 या 30। कितने जीते गए थे जल्दी बताइए। 15 जीते गए थे, 15। सी नंबर इसका सही आंसर है, 15 नंबर, 15, ठीक है। 15 स्वर्ण जीते गए थे, 24 रज, रजत और 30 ब्रॉन्ज, यानी कि 24 सिल्वर, 15 गोल्ड और 30 ब्रॉन्ज जीते गए थे। इसका सही आंसर क्या होगा? सी नंबर यानी कि 15। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर था? हिस्ट्री का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सब जो आते हैं सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित। इसका सही बताइए, इसका आंसर क्या होगा? हड़प्पा, लोथल, कालीबंगन, मोहनजोदड़ो। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा Lothal, B number, B number इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है हमारा, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? अगला, अगला क्या है, ये तो आखिरी ही प्रश्न है हमारा। आखिरी प्रश्न है हमारा, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है बताइए। बहुत ही सरल सा आंसर है इसका, प्रधानमंत्री। किसी अपने भारत में जो योजना, योजना आयोग है उसका अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री उसके अध्यक्ष होते हैं, यानी कि बी नंबर इसका सही आंसर होगा। इसके साथ हम अपना ये वीडियो स्टार्ट करने के साथ आपसे ये कहेंगे, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इसमें आपको अपकमिंग एग्जाम्स जितने भी हैं उनसे संबंधित सारी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस के साथ-साथ सभी टॉपिक पर इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहते हैं जो आपकी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Thank you.